नमस्कार, मैं गिरीश कुमार तिवारी D.El.Ed कार्यक्रम के इस चर्चा सत्र में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। आज स्टूडियो में हमारे साथ डॉक्टर अखिलेश कुमार उपलब्ध है, जो वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा राजस्थान में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर कार्यरत है। डॉक्टर साहब, मैं आपका स्टूडियो में स्वागत करता हूं।
जी।
दर्शकों, आज डॉक्टर साहब हमारे साथ बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु Adhyapako ka Sashaktikaran विद्यालय के विशेष संदर्भ में करेंगे।
जी।
तो डॉक्टर साहब, चर्चा की शुरुआत से पहले मैं ये चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को बाल अधिकारों के विषय में संक्षिप्त जानकारी दें।
धन्यवाद गिरीश जी। बाल अधिकारों के बारे में संक्षिप्त जानकारी देने से पहले अब मैं इस बात पे थोड़ी चर्चा करना चाहूँगा कि बाल अधिकारों की जानकारी और उनके प्रति जागरूकता आवश्यक क्यों है। आज इतने समय बीत चुके, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद सत्तर इकहत्तर साल बीत चुके हैं, इसके बावजूद हमारे यहाँ बच्चों की स्थिति जो है वो बहुत अच्छी नहीं है।
जी।
जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, अगर आप ध्यान से देखें तो कुछ खबरें जो अभी बहुत चर्चा में रही हैं और मीडिया में चल रही थी, उनमें एक खबर जो है वो है कि सात साल का जो बच्चा है प्रद्युम्न, वो उसकी हत्या कर दी जाती है दिल्ली के विद्यालय में।
जी।
दूसरी जो खबर है, एक दस साल की बच्ची जो है उसके साथ व्यभिचार किया जाता है और वो लड़की एक बच्चे को जन्म देती है। तीसरी खबर जो है वो है कि स्कूल में मासूम से घिनौनी हरकत की गई और इस प्रकार की खबरों से आए दिन हमारे न्यूज़पेपर भरे होते हैं। बच्चों के प्रति एक्सप्लॉइटेशन के, बाल श्रम के, उनके सेक्सुअल एब्यूज़ के, उनके ट्रैफिकिंग के बहुत सारे मामले हमारे पास हर रोज़ हमें न्यूज़ में, मीडिया में, न्यूज़ अखबारों में हर जगह देखने को मिलते हैं। तो ऐसे में कई बार ये लगता है कि हम बाल अधिकारों के संरक्षण में कहाँ हैं, हमारा स्थान कहाँ है। और इसी वजह से बाल अधिकारों की आवश्यकता है कि इसके प्रति जागरूकता फैलाई जाए, इसके प्रति बच्चों को भी जागरूक किया जाए, माता-पिता को भी जागरूक किया जाए और शिक्षकों को भी जागरूक किया जाए।
जागरूक किया जाए।
और इसलिए आज का ये चर्चा का विषय चुना गया है।
जी।
जहाँ तक बाल अधिकारों की बात कर रहे हैं तो बाल अधिकारों पे जाने से पहले कुछ फैक्ट एंड फिगर्स देखें एक बार कि भारत में जो है संपूर्ण विश्व की बाल जनसंख्या का मतलब चार वर्ष से कम के जो बच्चे हैं संपूर्ण विश्व में, उसका ट्वेंटी परसेंट भारत में है। कहने का मतलब कि दुनिया में चार वर्ष से कम का जो हर पांचवा बच्चा है वो भारतीय है।
वो भारत का है।
ये यूनिसेफ दो हज़ार सात की रिपोर्ट कह रही है। एक और जो फैक्ट है कि भारत के तीन राज्यों मध्य प्रदेश, झारखंड एवं बिहार के पाँच वर्ष से कम आयु के आधे से ज़्यादा बच्चे जो है वो अंडरवेट हैं, औसत से कम वजन के हैं।
इसके अलावा भारत के जो लगभग 70 प्रतिशत बच्चे हैं छः माह से पाँच वर्ष के बीच, वो सारे के सारे रक्ताल्पता के शिकार हैं। सेवेंटी परसेंट बच्चे एनीमिया के शिकार हैं। छः वर्ष से कम आयु के लगभग 40 परसेंट बच्चे जो है वो कुपोषण के शिकार हैं। ऐसे में जहाँ तक बालक के अधिकारों की बात हम कर रहे थे, तो ये जो तथ्य हमारे सामने आए, इसमें कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि बाल अधिकारों के प्रति जागरूकता का अभाव, बाकी चीज़ें तो हैं ही हैं, कई फैक्टर हैं रिस्पॉन्सिबल, लेकिन बाल अधिकारों के प्रति अगर जागरूकता हो तो इन चीज़ों को हम मिनिमाइज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं।
जी।
तो बाल अधिकारों की अगर चर्चा करें तो सबसे पहला जो बाल अधिकारों पे विश्व का ध्यान गया और जो पहली घोषणा हुई वो बाल अधिकारों के संरक्षण पर जिनेवा घोषणा पत्र आया।
जिनेवा में घोषणा पत्र आया।
जी, उस वक्त संयुक्त राष्ट्र संघ अपने वर्तमान स्वरूप में नहीं आया था, उस वक्त वो लीग ऑफ नेशंस के रूप में काम कर रहा था।
जी।
तो
संभवतः ये घोषणा पत्र उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में आया था, जिसे
उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस में नहीं, 1924 में, 1924 में।
अच्छा, अच्छा, तो आप क्या हमारे दर्शकों को ये बताना चाहेंगे कि जिनेवा घोषणा पत्र 1924 जो आया बाल अधिकारों के संबंध में, उसमें क्या मुख्य बातें बताई गई?
जी जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल गिरीश जी। जिनेवा घोषणा पत्र जो है वो 26 सितंबर 1924 को लीग ऑफ नेशंस के द्वारा स्वीकार किया गया, जिसकी कुछ मुख्य बातें हैं।
जी।
वो ये हैं कि बालक के सामान्य विकास के लिए सभी भौतिक एवं आध्यात्मिक दोनों प्रकार की सामग्री उपलब्ध कराई जाए। भूखे बालक को भोजन, बीमार बालक को सेवा, पिछड़े बालक को सहायता, आपराधिक प्रवृत्ति वाले बालकों को सुधार के अवसर एवं अनाथ एवं परित्यक्त बालकों को संरक्षण एवं सुरक्षा प्रदान की जानी चाहिए।
जी। की जाए।
तीसरी जो बात कही गई वो कही गई कि संकट काल में कभी भी क्राइसिस की सिचुएशन आती है, माइग्रेशन की, जैसे अभी आप रोहिंग्या और मुसलमानों की बात सुन रहे हैं, ये एक संकट का क्षण है उनके लिए।
बात सुन रहे हैं। जी।
तो ऐसे सिचुएशन में ये जो बाल अधिकारों के संरक्षण पर जिनेवा घोषणा पत्र है, ये कहता है कि संकट काल में सबसे पहले बच्चों को सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए।
जी। कराई जाए,
जैसे कभी बाढ़ आ जाती है, कभी भूकंप आ जाता है, तो किसी भी प्रकार के ऐसे संकट काल में बच्चों का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। ये जिनेवा घोषणा पत्र का थीम है एक। इसके अलावा जिनेवा घोषणा पत्र ने यह भी वर्णन है कि बच्चे को इस स्थिति में रखा जाना चाहिए ताकि वह बड़ा होकर अपने लिए आजीविका का प्रबंध कर सके एवं उन्हें सभी प्रकार के शोषण से बचाया भी जाना चाहिए।
बचाया जा सके।
बच्चे को सावधानीपूर्वक इस प्रकार का वातावरण प्रदान किया जाना चाहिए ताकि उसकी मेधा मानव की सहायता को समर्पित हो। ये कुछ बातें, महत्वपूर्ण बातें थी जो लीग ऑफ नेशंस ने अपने बाल अधिकारों के प्रति जिनेवा घोषणा पत्र जो दिया था उसमें।
कहिए कि जिनेवा घोषणा पत्र के माध्यम से वो इन मुख्य बातों को सामने ले आया।
जी जी, ये अंतर, पहला अंतर्राष्ट्रीय घोषणा पत्र था बाल अधिकारों के लिए।
जहाँ तक हमने सुना है कि बाल अधिकारों के संबंध में यूएनसीआरसी की भी बातचीत की जाती है, तो ये यूएनसीआरसी क्या है और बाल अधिकारों के संदर्भ में ये क्या कहता है, इस संदर्भ में भी आप थोड़ी सी जानकारी हमारे दर्शकों को दें।
जी जी जी। जी जी। बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न किया है आपने। यूएनसीआरसी से जाने से पहले मानवाधिकारों की जो सार्वभौमिक घोषणा की गई थी उस पर थोड़ी सी चर्चा करना चाहूँगा मैं कि मानवाधिकारों की जो सार्वभौमिक घोषणा संयुक्त राष्ट्र संघ ने 1948 में की, उसके अनुच्छेद 26 दो में उन्होंने बड़ा अच्छा बताया कि शिक्षा का लक्ष्य क्या होना चाहिए, बच्चों की शिक्षा का लक्ष्य जो है वो क्या होना चाहिए।
जी। जरूर जरूर। जी। वो क्या होना चाहिए।
उसमें बड़े अच्छे से वो बताते हैं कि बच्चों की शिक्षा जो है वो अपने अन्य लक्ष्यों के साथ साथ इस प्रकार निर्देशित होना चाहिए ताकि वह मौलिक स्वतंत्रता एवं मानवाधिकारों के आदर को सुदृढ़ कर सके।
जी।
मानवाधिकारों की जो सार्वभौमिक घोषणा हुई थी उसके अनुच्छेद 26 दो में उन्होंने बताया कि शिक्षा कैसी होनी चाहिए बालकों की, तो वो ऐसी होनी चाहिए जो मौलिक स्वतंत्रता एवं मानवाधिकारों के आदर को सुदृढ़ कर सके।
जी।
साथ ही शिक्षा विभिन्न राष्ट्रों, विभिन्न प्रजातियों या धार्मिक समूहों के मध्य आपसी समझ, सहनशीलता, मित्रता को प्रोत्साहित करने वाला एवं इससे आगे शिक्षा को संयुक्त राष्ट्र संघ के शांति प्रयासों को सुदृढ़ करने वाला होना चाहिए। इस प्रकार संयुक्त राष्ट्र संघ ने एक विश्वव्यापी बाल अधिकारों से संबंधित और बच्चों की शिक्षा की दिशा से संबंधित बात कही कि वो जी।
जी। इस इसको हम लोग इस प्रकार भी कर सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो बताया अपने 1948 के घोषणा पत्र में कि शिक्षा का लक्ष्य क्या है, तो संक्षेप में हम ये कह सकते हैं कि शिक्षा का लक्ष्य एक मनुष्य में या विद्यार्थी में जो मानवता के सारे गुण होते हैं उनको संपोषित करना या उनका विकास करना होना चाहिए,
जी। जी। विकास करना है। जी। बिल्कुल बिल्कुल, और विश्व बंधुत्व की भावना पर आधारित था।
आधारित होना चाहिए।
जी।
जी।
अब आते हैं जो आपने बात की United Nations Convention on Rights of Children, ये जो है उन्नीस सौ नवासी 1989 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा स्वीकार किया गया और ये प्रभावी हुआ 1990 में।
जी। जी।
तो यूएनसीआरसी में चूँकि पूरा यूएनसीआरसी एक बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट है, उसकी कुछ महत्वपूर्ण बातें मैं यहाँ पे रखना चाहूँगा।
जी।
सबसे पहली बात कि यूएनसीआरसी के अनुच्छेद 29 में ये वर्णन है कि बालकों में व्यक्तित्व, उनकी मेधा एवं समस्त शारीरिक और मानसिक योग्यताओं को उनके उच्चतम स्तर तक विकास की ओर उन्मुख होगी उनकी शिक्षा।
मतलब कि उनका सर्वांगीण विकास कर सके ऐसी शिक्षा उन्हें दी जानी चाहिए।
हाँ हाँ यूएनसीआरसी ने ये कहा कि सभी सदस्य राष्ट्र इससे सहमत होंगे कि बालकों की शिक्षा की दिशा जो है उसके कुछ डायरेक्शंस उन्होंने तय किए कि बालकों की शिक्षा की दिशा कैसी होनी चाहिए।
जी। जी।
तो उसने पहला बताया कि बालकों के व्यक्तित्व, उनकी मेधा एवं समस्त शारीरिक और मानसिक योग्यताओं को उच्चतम स्तर तक विकास की ओर उन्मुख होगी, पहला। दूसरा, कि मानवाधिकारों एवं मौलिक स्वतंत्रता एवं संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर के विभिन्न सिद्धांतों के आदर की ओर भी उन्मुख होगा।
उन्मुख होगा।
तीसरा जो उन्होंने बताया, वो बताया कि बालक के माता पिता के प्रति अपने सांस्कृतिक पहचान, भाषा एवं मूल्यों के प्रति, उस राष्ट्र के राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति जहाँ बालक रहता है अथवा जहाँ बालक का जन्म हुआ है तथा अन्य सभ्यताएँ जो उससे भिन्न हैं के प्रति आदर भाव के विकास की ओर भी बालक की शिक्षा को उन्मुख होना चाहिए।
उन्मुख होना चाहिए।
चौथी जो बात उसमें बालक की शिक्षा के बारे में कही गई वो है कि बच्चे को मुक्त समाज में एक जिम्मेदार जीवन के प्रति समझ की भावना, शांति, सहनशीलता, लैंगिक समानता, सभी व्यक्तियों, प्रजातियों, राष्ट्रीय एवं धार्मिक समूहों अथवा आदिवासियों के प्रति मैत्रीपूर्ण भाव के विकास की ओर भी उन्मुख होना चाहिए। और जो आखिरी महत्वपूर्ण बात इसमें थी वो ये थी कि बालकों की शिक्षा जो है वो प्राकृतिक वातावरण के प्रति आदर भाव का विकास करने की ओर भी उन्मुख होना चाहिए।
होना चाहिए।
ये कुछ बातें यूएनसीआरसी के आर्टिकल उनतीस में कही गई कि बच्चों की शिक्षा कैसी होनी चाहिए इस संदर्भ में।
कही गई है। कैसी होनी चाहिए, उसकी दिशा क्या होनी चाहिए।
जी जी, इस संदर्भ में कही गई हैं।
तो डॉक्टर साहब, यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको रोकना चाहूँगा और मैं ये चाहूँगा कि अध्यापक, चूँकि बालक जो है वो अपना अधिकांश समय, अपने जीवन का अधिकांश समय विद्यालय, महाविद्यालय, विश्वविद्यालय आदि में व्यतीत करता है।
जी जी। जी जी। जी।
तो ऐसे में एक शिक्षक, विशेषकर जब हम बालक की बात करें तो हम विद्यालय की ही बात करेंगे, तो ऐसे में एक शिक्षक की क्या भूमिका हो सकती है कि वो कक्षा कक्ष में या पूरे विद्यालय में बाल अधिकार को संरक्षित करने के लिए वो क्या कर सकता है?
जी जी। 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 बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है गिरीश जी आपका कि क्या कर सकता है बाल अधिकारों के संरक्षण के लिए एक शिक्षक कक्षा कक्ष में।
जी।
उस पर जाने से पहले बहुत संक्षेप में एक बार कुछ प्रमुख प्रावधानों को देख लेते हैं कि यूएनसीआरसी के कौन-कौन से प्रमुख प्रावधान थे।
जी। ज़रूर।
जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यूएनसीआरसी का अनुच्छेद छः जो है वो बच्चों को जीवन एवं विकास का अधिकार प्रदान करता है। अनुच्छेद पाँच जो है वो माता-पिता का निर्देशन प्रदान करता है। अनुच्छेद दो जो है वो नॉन डिस्क्रिमिनेशन का अधिकार प्रदान करता है। अनुच्छेद तीन जो है यूएनसीआरसी का वो बच्चे के सर्वोत्तम हित में निर्णय का लिया जाना इसका प्रावधान करता है।
जी।
अनुच्छेद बारह जो है वो बच्चे के इच्छाओं के आदर की बात करता है। अनुच्छेद तेरह जो है वो बच्चे को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्रदान करता है।
की बात करता है।
अनुच्छेद बयालीस जो है वो बच्चे को, अनुच्छेद बयालीस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि वो कहता है कि बच्चे को उसके अधिकारों का ज्ञान कराएँ।
जी।
बच्चे को भी मानवाधिकारों का ज्ञान, उसके क्या अधिकार हैं उसका ज्ञान होना चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
हाँ, उसको पता होना चाहिए।
इसके अलावा अनुच्छेद जो ग्यारह है उनका अपहरण से सुरक्षा प्रदान करता है। अनुच्छेद चौदह जो है वो बच्चों को भी धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान करता है।
जी।
अनुच्छेद अट्ठाईस जो है वो उन्हें शिक्षा का अधिकार, ये दूसरा भी बहुत महत्वपूर्ण है कि उन्हें शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 28 UNCRC United Nations Convention on Rights of Children का अनुच्छेद 28 शिक्षा का अधिकार उन्नीस सौ में।
children
हाँ, हम तो थोड़ा लेट हो चुके हैं शिक्षा का अधिकार अपने यहाँ लागू करने में।
1989 में ये प्रदान करता है। जी। जी।
यूएनसीआरसी ने बच्चों के अधिकारों में उन्नीस सौ नवासी में ही बता दिया था कि ये बच्चे का अधिकार होना चाहिए।
इसे पहले ही इसे नहीं बता दिया है। अधिकार है। जी।
इसके अलावा अनुच्छेद नौ में वर्णन है कि बच्चे को उसकी इच्छा के बिना माता पिता से उसके कोई अलग नहीं कर सकता है।
नहीं कर सकता है।
तो ये कुछ और भी बहुत सारे प्रावधान हैं, लेकिन ये कुछ महत्वपूर्ण प्रावधान थे जो मैंने यहाँ पे रखे।
जो यूएनसीआरसी ने दिए Balako ke Adhikaro के संदर्भ में जो उन्होंने कहा है।
जी। जी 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 बिल्कुल। इसके बाद एक नज़र डाल लेते हैं कि हमारा जो संविधान है उसमें बाल अधिकारों के लिए संरक्षण के लिए कौन-कौन सी बात कही गई है।
जी। ये भी बहुत ही आवश्यक तत्व है हमारे दर्शकों के लिए।
हाँ। जी जी बिल्कुल। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, हमारे संविधान का आर्टिकल चौदह समानता का अधिकार प्रदान करता है।
जी। जी।
हमारे संविधान का आर्टिकल सैंतालीस पोषण के स्तर को बढ़ाने की बात करता है कि बच्चे को उपयुक्त मात्रा में पोषण मिलना चाहिए, ऐसा राज्य व्यवस्था करें।
करें।
और इसी की वजह से आईसीडीएस स्कीम और आईसीपीएस स्कीम पूरी कंट्री में चल रही है।
जी।
इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम और integrated child protection scheme, ये दोनों कार्यक्रम पूरे दे, पूरे देश भर में चल रहे हैं, बच्चों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए, उनके पोषण को ध्यान में रखते हुए।
जी। protection scheme चल रहा है पूरे देश में, ध्यान में रखते हुए, ध्यान में रखते हुए।
जी। आर्टिकल 45 जो है हमारे संविधान का, वो आरंभिक शैशवावस्था अर्थात छः साल की आयु तक बच्चों की देखभाल की बात करता है।
जी।
आर्टिकल 23 जो है वो बंधुआ मजदूरी से बालकों को बचाता है, निषेध करता है।
को आज़ाद कराने की बात करता है, निषेध करता है उसका।
हाँ, हमारे संविधान का आर्टिकल 21 है जो प्रसिद्ध हो चुका है, मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा छः साल से चौदह साल के बच्चों के लिए प्रावधान करता है।
शिक्षा हेतु जी।
हमारे संविधान का उन्नीस एक जो अनुच्छेद है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात करता है।
बात करता है।
हमारे संविधान का 20 आर्टिकल 20 जो है व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा की बात करता है।
जी।
ये कुछ प्रावधान हैं, संवैधानिक प्रावधान हैं जो बच्चों के अधिकारों की रक्षा के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे किए गए या राष्ट्रीय स्तर पे किए गए।
और राष्ट्रीय स्तर पर किए गए हैं।
अब जैसा कि हम बात कर रहे थे कि यूएनसीआरसी का जो अनुच्छेद बयालीस है वो बच्चों को उनके अधिकारों का ज्ञान कराने की बात करता है कि बच्चों को भी उनके अधिकारों का ज्ञान होना चाहिए।
जी। जी। करता है। और आपने ये भी बताया कि ये बहुत महत्वपूर्ण है और मेरा भी ये मानना है कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब बच्चों को ज्ञान ही नहीं होगा कि हमारे अधिकार है क्या, तो उन्हें पता कैसे चलेगा कि हमें अपने अधिकार मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं या उनका हनन हो रहा है।
बहुत महत्वपूर्ण है। जी। या उनका उनका हनन किया जा रहा है। जी बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे कोई बच्चा चांद का खिलौना तभी मांगता है जब वो जानता है कि चांद है।
जी।
अगर उसे यही नहीं पता है कि चांद भी है तो कैसे कहेगा कि मुझे चांद का खिलौना चाहिए।
बिल्कुल, बच्चे को मालूम होना चाहिए कि उसके क्या अधिकार, पहले तो मालूम होना चाहिए कि उसके अधिकार हैं, फिर उसको मालूम होना चाहिए कि उसके क्या-क्या अधिकार हैं, और फिर उसको मालूम होना चाहिए कि इन अधिकारों के हनन पे क्या किया जा सकता है, मुझे किससे सहायता लेनी है।
है, अधिकार है, किया जा सकता है, मिल सकती है।
तो ऐसे में आपका जो प्रश्न था कि शिक्षक क्या कैसे मदद कर सकता है, तो बड़ा अच्छा प्रश्न है ये कि एक शिक्षक जो है वो बच्चों का रोल मॉडल होता है।
मदद कर सकता है।
तो सबसे पहले तो शिक्षक की भूमिका यहाँ से शुरू होती है कि वह मानवाधिकारों के प्रति खुद जागरूक हो, बाल अधिकारों के प्रति खुद जागरूक हो और खुद जागरूक होकर रह जाना पर्याप्त नहीं है, बल्कि वो अपने समाज को, अपने आसपास के लोगों को, अपने विद्यालय के स्टाफ को या फिर बच्चों को, सबको मानवाधिकारों और बाल अधिकारों के प्रति जागरूक करे।
नहीं है। जी। जी।
जो दूसरा काम एक शिक्षक कर सकता है वो ये है कि वो बच्चों को अधिकारों की रक्षा के लिए एक रोल मॉडल की तरह काम कर सकता है, बन सकता है।
काम कर सकता है।
अगर बच्चे ये देखेंगे कि हमारा जो शिक्षक है अपने अधिकारों की रक्षा के लिए तत्पर है और अगर बच्चे जागरूक होंगे कि ये उनके अधिकार हैं, तो कोई कारण नहीं है कि बच्चे जो है अपने अधिकारों के प्रति जागरूक ना हों और शोषण से एक हद तक अपना बचाव ना कर सकें, इसका कोई कारण नहीं है।
जी। जी। ना कर सके।
सबसे पहले तो शिक्षक को विद्यार्थियों के लिए रोल मॉडल होना होगा, न केवल विद्यार्थियों के लिए बल्कि साथ ही शिक्षकों के लिए भी।
चाहिए। साथ ही शिक्षकों के लिए और कह लीजिए कि पूरे समाज के लिए उसको एक रोल मॉडल के रूप में हो सकता है वो।
और पूरे समाज के लिए एक उदाहरण हो सकता है, इसका ध्वजवाहक हो सकता है बाल अधिकारों के संरक्षण का।
जी। जी।
इसके अलावा बाल अधिकारों के संरक्षण के लिए ये प्रयास किए जा सकते हैं कि सबसे पहले तो हमारे यहाँ टीचर एजुकेशन का जो कार्यक्रम है जितना भी है उनमें शामिल किया जाना चाहिए बाल अधिकारों के बारे में, उनमें पाठ्यक्रम में वो क्या हैं और उनके हनन के सूरत में क्या किया जा सकता है।
कि वो है क्या? एक क्या किया जा सकता है, एक शिक्षक कैसे लोगों को जागरूक बना सकता है, ये सारी चीज़ें अपने प्रशिक्षण के कार्यक्रम में आनी चाहिए।
हाँ, अध्यापक शिक्षा के पाठ्यक्रम में आनी चाहिए। इसके अलावा विद्यालयी शिक्षा के पाठ्यक्रम में भी बाल अधिकारों को स्थान दिया जाना चाहिए। इस संदर्भ में एक बड़ी अच्छी चीज़ मैंने ऑब्जर्व की है, वो ये है कि यूनिसेफ ने एक बहुत अच्छा डॉक्यूमेंट तैयार किया है और उस डॉक्यूमेंट में उन्होंने बिल्कुल सरल तरीके से, वो डॉक्यूमेंट बच्चों के लिए तैयार किया गया है, उनको ये बताने के लिए कि बच्चों के अधिकार क्या हैं।
जी। क्या है?
हालांकि वो डॉक्यूमेंट अंग्रेजी में तैयार किया गया है, लेकिन बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही अट्रैक्टिव तरीके से बच्चों को लक्ष्य करते हुए वो तैयार किया गया है।
जी। जी।
हम अगर चाहें तो हम भी ऐसे ही बाल अधिकारों के प्रति सरल एवं सुगम बच्चों के लिए निर्मित सामग्री प्रस्तुत कर सकते हैं, तैयार कर सकते हैं, रीजनल लैंग्वेज में तैयार कर सकते हैं।
निमित्त तैयार कर सकते हैं। जी। कर सकते हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि बच्चे आजकल कार्टून्स बहुत ज़्यादा देखना पसंद करते हैं, तो हम कार्टून के माध्यम से बाल अधिकारों के विषय में उन्हें बताएँ, हम उस पर आधारित कुछ कार्टून्स बनाएँ।
इसके लिए बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, ये ये जो सारे अलग-अलग कार्टून चल रहे हैं, डोरेमोन चल रहा है, वो स्पाइडरमैन चल रहा है, इन कैरेक्टर्स का यूज़ करते हुए उनको कम्युनिकेट कर सकते हैं कि आपके अधिकार कौन से हैं।
हाँ, जी। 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 हैं। या फिर हम कॉमिक बुक, चित्रकथाओं में भी बच्चों का बच्चों की बहुत रुचि होती है, तो चित्रों के माध्यम से भी हम उन्हें बता सकते हैं ये।
हाँ, चित्र चित्र कथाओं बिल्कुल। हमें ऐसे रचनात्मक तरीके ढूँढने की आवश्यकता है जिनके माध्यम से हम बच्चों को ये बता सकें कि ये आपका अधिकार है।
जी। आपका अधिकार है।
जी।
वीडियो गेम्स भी बनाए जा सकते हैं, क्योंकि बच्चे आजकल तो बच्चे वीडियो गेम्स में ही लगे रहते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। आजकल बिल्कुल, बिल्कुल मोबाइल में हर बच्चा जो है वो मोबाइल से अटैच्ड है या मोबाइल डिवाइसेज़ से अटैच्ड है।
अटैच्ड है अटैच्ड है।
तो ऐसे में मानवाधिकारों के संरक्षण पे जैसे सांप सीढ़ी का खेल होता है, इस प्रकार का गेम बनाया जा सकता है कि मानवाधिकारों का संरक्षण आपने किया तो आप सीढ़ी से ऊपर चले जाइए, नहीं किया नीचे आ जाइए।
वो हम जी उसे बनाया जा सकता है। तो तो कहने का मतलब कि हमें नए प्रयास करने होंगे, हमें नए तरीके ढूँढने होंगे जिससे हम बाल अधिकारों के संरक्षण की बात विद्यार्थियों तक उनकी भाषा में सहजता के साथ पहुँचा सके, बता सके उन्हें।
बिल्कुल, बिल्कुल। संरक्षण को बता सकें कि ये आपके अधिकार हैं।
जी।
जी। इसके अलावा बाल अधिकारों के प्रति जागरूकता के लिए self paced e learning module develop कर सकते हैं कि कोई अगर चाहता है उसके बारे में जानना तो वो ऑनलाइन जाए, जब इच्छा हो उसकी तब पढ़े, और जैसे ही पूरा होता है अगर वो 90% 80% जो भी हमने क्राइटेरिया फिक्स किया है वो अगर स्कोर कर लेता है तो उसको इमीडिएट जो है सर्टिफिकेट इशू किया जा सकता है।
जी। जी। जैसे आजकल वो मॉक चल रहा है, मैसिव ऑनलाइन ओपन कोर्सेज, इस तरह से भी हम लोग उसको डिजाइन कर सकते हैं, बना सकते हैं।
मूक जी। हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। और इस संदर्भ में इनका अच्छा प्रोग्राम अपना D.El.Ed प्रोग्राम भी एक उदाहरण है। अपना D.El.Ed प्रोग्राम भी मूडल और मूक बेस्ड ही ऑनलाइन लर्निंग पे बेस्ड है।
ऑनलाइन है और इसमें भी बाल अधिकारों की बात हम लोग कर ही रहे हैं।
बाल अधिकारों की बात हम कर ही रहे हैं, लेकिन और भी सेपरेट जो है इंडिपेंडेंट मॉड्यूल्स बनाए जा सकते हैं जो किसी प्रोग्राम का हिस्सा ना हो, इंडिपेंडेंट हो, कि बाल अधिकारों की सुरक्षा।
जी। इंडिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट कोई एक कार्यक्रम ही, पाठ्यक्रम ही एक बना सकते हैं हम इस प्रकार से, एक स्वतंत्र पाठ्यक्रम की ही रचना कर सकते हैं।
जी, जी, बिल्कुल। बिल्कुल। इसके अलावा जो शिक्षक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है वो मानवाधिकारों एवं बाल अधिकारों के प्रति बच्चे के माता-पिता को जागरूक कर सकता है, क्योंकि हर पेरेंट टीचर मीटिंग में उसकी मुलाकात होती है माँ-बाप से।
जी। होती ही है। जी।
इसके अलावा जो काम कर सकता है टीचर वो है कि कभी भी अगर वो बाल शोषण या यौन शोषण का लक्षण किसी विद्यार्थी में देखता है तो उसको उस पर त्वरित ध्यान देना चाहिए। उस बच्चे को विश्वास में लेकर के ये जानने का प्रयास करना चाहिए कि क्या उसके साथ ऐसी कोई समस्या है, और अगर ऐसी कोई समस्या है तो उसका त्वरित रेक्टिफाइंग मेजर जो है उस शिक्षक को लेना चाहिए। इसके अलावा बाल अधिकारों पर केंद्रित शैक्षिक क्रियाकलापों का आयोजन किया जा सकता है विद्यालय में, जैसे स्किट, नुक्कड़ नाटक, किसी प्रकार का प्ले, इस प्रकार के कार्यक्रमों का आयोजन, डिबेट डिबेट कॉम्पिटिशन्स।
जी जी। जी। मतलब पाठ्य सहगामी क्रियाओं का भी उपयोग हम कर सकते हैं इस क्षेत्र में।
बिल्कुल, बा, बाल अधिकारों के प्रति बच्चों को अवेयर करने के लिए, शिक्षकों को अवेयर करने के लिए, सोसाइटी को अवेयर करने के लिए हम ये काम कर सकते हैं।
जी। कर सकते
इसके अलावा शिक्षक जो काम कर सकते हैं वो है कि वो शिक्षक अभिभावक संबंधों को सुदृढ़ करें, ताकि अभिभावक उनसे कुछ न छुपाएँ, बच्चा न अभिभावक से कुछ छुपाए न टीचर से कुछ छुपाए।
कुछ छुपाए।
तो बहुत हद तक हम बच्चों को उनके प्रति किए जा रहे अपराधों से रोक बचा सकते हैं, रोक सकते हैं, और इस प्रकार की घटनाओं में कमी आ सकती है और हमारा देश भी जो है बच्चों के लिए एक सुरक्षित स्थान बन सकता है, जहाँ पे कि बच्चे अपने संपूर्णता में ग्रो कर सकते हैं, बच्चों का सर्वांगीण विकास संभव है।
बचा सकेंगे बचा सकेंगे। जी। बन सकता है। हो सकता है।
डॉक्टर साहब, बाल अधिकारों के संदर्भ में चर्चा करते समय आपने बहुत ही ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे दर्शकों को प्रदान की, जिसमें आपने मुख्य रूप से बाल अधिकार के विषय में हमें बताया कि बाल अधिकार हैं क्या, जेनेवा घोषणा पत्र में बाल अधिकारों की क्या बात कही गई है, यूएनसीआरसी ने क्या कहा है, फिर 1948 में जो घोषणा पत्र आया संयुक्त राष्ट्र संघ का, उसमें उन लोगों ने क्या कहा, ये सारी बहुत सारी आपने बातें बताई। साथ में एक अध्यापक बाल अधिकारों के संरक्षण के संदर्भ में क्या कर सकता है, इस पर आपने बहुत ही अच्छी चर्चा प्रस्तुत की और निश्चय ही ये चर्चा जो है हमारे विद्यार्थियों के लिए, हमारे दर्शकों के लिए बहुत ही लाभान्वित होगी। तो आज की चर्चा को मैं यहीं संपन्न करता हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, और सभी दर्शकों को भी धन्यवाद।